नमस्कार मैं हूँ राजक्मार, स्वागत है आपका खबरें दिन भरकी में चलिए डालते हैं नदर आज के समाचारों पर नई सरकार के गठन के बाद आज नीती आयोग की पहली बैठक हुई प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अर्ध्यक्ष्टा में हुई इस बैठक में कई राज्यों के मुख्यमंत्री और उपराजपल शामिल हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सब्बोधन के साथ नीती आयोग के संचालन परिशत की बैठक शुरू हुई बैठक में प्रधानमंत्री मोदी ने कहा सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास के मंतर को पूरा करने में नीपी आयोग की महत्वन धुमिका है भारत को 2024 तक 5,000 अरब डॉलर की अर्थ बिवस्ता बनाने का लक्ष चनौती पूर्ण है पर राज्यों के सयुख्थ प्रयाद से इसे हासल किया जा सकता है को काबले से पहले क surtout सभी को इस मैच की चिन्ता है कि मैच के समय मौसम कईसा रहेगा क्या मैच ग्रतों हो जाएगा मौसम विभाक के अनुसार रववार को माय इन्चेस्टर का मौसम अच्छा रहेगा बंगाल की स्वाष्ती सेवा पूरी तरह चर्मरावधनी है सरकारी अस्पताल के 700 से ज़्यादा डॉक्टरों ने अपने पदों से स्टीफा दे दिया है ऐसा उन्होंने खर्टाल कर रहे जुनियर डॉक्टर्स के प्रती समर्धन और एक जुटता दिखाने के लिए किया वहीं पच्चिम बंगाल में डॉक्टरों पर हुए खमले को लेकर केंद्र स्वास मंतरी डॉक्टर हर्श वर्दन ने राजजी की मुख्यमंतरी ममतार बैनेटली से अपील की कि वो इसे अपनी प्रतिष्टा का मुद्दार ना बनाए उन्होंने डॉक्टरों को आश्वासन दिया है कि केंद्र सरकार उनकी सुरक्षा को लेकर प्रतिवर्द है बिहार में इन दिनों दिमार्जी बुखार यानी चमकी बुखार बच्चों के लिए बहुत बड़ी मुश्किल बनकर खड़ा है इसके कारण अब तक उनकतर बच्चों की मौद है चुकी है श्री कृष्णा मेडिकल कॉलेज एन हॉस्पिटल में 11 बच्चों को ये बुखार मौद की नीज सुला चुका है बुखार से फीडिस बच्चों की सुंख्या लगातार पढ़ती जाने ही है बारती राजेस्ट्र सेवा आईएस के 12 अफसरों को सेवा से हटाया जाने के बाद भार सरकार इसी तरह की कारवाई उन सिबल सेवा आईएस और आईपियस के अफसरों के खिलाप करेगी जिनके खिलाप irregularities, indiscipline और प्रष्चाचार के मुकद में लंबे समय से लंबे थे सूत्र के अनुसार ये कदम धानमत्री कारले की पहल पर उठाया जा रहा है पाकिस्तान में रह रहे अंडर वर्ल्ड डॉर्ण जाउद इब्राहिम की डी कंपणी का भारत में नेटवर्ट बनाए रखने के लिए पाकिस्तान की कूफिय अजेंसी आईएस आई बंगलादेश सैना के रिटाइब करनल की मदद ले रही है बारती कुफिय अजेंसियों की लंबे समय से चल रही जाँच में ये संसनी खेज खुलासा हुआ है सूत्र के मतावी कुछ महिनों में ब्रिटेन और रुबई में इनकी कई मीटिंगें हुई है माना जा रहा है कि इस सांट गार्ट में हत्यार लॉबी के लोग भी शामिल है मिली जानकारी के अनुचार कश्मीरी आतनकवादियों और नक्स्मियों को हत्यार इसी नेटवर्प से जरिये पहुशता है बीजबी 6 जुलाई को जनसंके संस्तापक डॉक्र शामत साद्योहर जी के जन दिवस से अपना विशेश सदस्ता अभ्यान शुरू करेगी 10 अगस्तर चलने वाले इस अभ्यान में पाटी अपना अभ्यान लोगसरपा चुनाव में कमजोर प्रदेशन वाले राज्यों, कमजोर बूतों और युवाँ पर केंद्रिट करेगी अभ्यान समीती के संयोजग और पाटी के उपार्जयक्ष शिवरासिंच जोहान ने कहा कि पाटी ने नियुनितम 20 फीसिदी नए सदस्ति जोड़ने का लक्ष तैर किया है अभ्यान मुख्य रूप से पस्चिम मंगाल, केरल, तमिलाडू, पुदिचरी, लक्ष दीप, कश्मीर घाटी, उडिशा, तिलंगाना और युवाँ पर केंद्रित होगा वरिष्ट कॉंग्रेस नेता और पूर प्रिदारमंत्री मंगमोन सिंग ने कॉंग्रेस सासित राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ दिल्ली स्टित पाटी काले ने बैठक की इस बैठक में मध्यप्रदेश के मुख्यमंतरी का मलनाद, राईस्तान के मुख्यमंतरी अशूप गेलोड, 36गर के मुख्यमंतरी भुबेश बगेल और पुडिचोरी के मुख्यमंतरी वी नरायन स्वामी पहुँझे वही करनाटक में कॉंग्रेस जे डिये सरकार का नितित्प कर रहे मुख्यमंत्री हडी कुमार स्वामी भी बैठक में शामिल हुए इस बैठक में कई एहम मुद्दों पर चप्चा हुई साथी कॉंग्रेस पार्टी की आगे की रननीती परजी मन्थन हुआ लगाक में खराब मौसम की बीच भूस कलन में फसे एक्क्यासी परेटकों को सेना ने सुरक्षित बचा लिया वहां तैनाथ सेना की स्याइचिन ब्रिगेड ने सतकाल बचावकार शिरू करते वे परेटकों को निकाला ये परेटक यो धाटी जाते समय भूस कलन की चपेट में आगे थे बचाएगे परेटकों में महिला हैं वो बच्चे शामिर थे लोगों ने कहा कि सेना द्वारा उन्हें इतना सतकार मिला कि मानों जैसे वो खर कर रहे हो पाकिस्तान की हालत दिन बदिन खराब होती जाने भी हैं पाकिस्तानी रुपया डॉलर के मुकाबले 160 के करीब पहुँच चुका है दूद की कीमत पहुची 200 रुपय प्रती लीटर, सेब 400 रुपय प्रती किलो, संत्रे 360 रुपय और केले 150 रुपय दर्जन बेक रहे हैं तो वही मटन यानि मीर 1100 रुपय प्रती किलो तक पहुच गया है तो ये थे आपके समाचार, कल फिर आपके मुलाकात होगी, सब तक के लिए दीजिये जाज़त, नमस्कार